नमस्कार दोस्तों, आज हम फिर एक नए टॉपिक के साथ। तो नया टॉपिक है आंकड़ों का वर्गीकरण। आंकड़ों के वर्गीकरण से पहले मैंने चार वीडियो और अपलोड कर दिए है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखे हैं तो पहले उस वीडियो को भी देख लीजिएगा। तो पहले वाले वीडियो थे सांख्यिकी से संबंधित, यानी सांख्यिकी का सामान्य परिचय के दो वीडियो बने थे। इसके बाद में आंकड़ों का संकलन, कलेक्शन से संबंधित दो वीडियो बने थे और इसके बाद में ये नया टॉपिक आंकड़ों का वर्गीकरण आज हम पढ़ेंगे। तो दोस्तों, अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आगे जो भी वीडियो मैं डालूँ उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो दोस्तों, आज शुरू करते हैं आंकड़ों का वर्गीकरण। तो आंकड़ों को संग्रहित करने के उपरांत, यानी पहले जो आंकड़े हम संग्रहित कर लेते हैं उनके बाद में उसका वर्गीकरण करना आवश्यक होता है। अवर्गीकृत आंकड़ों को वर्गीकृत कर उसे व्यवस्थित किया जाता है ताकि सांख्यिकीय विश्लेषण के योग्य बने। यानी जो भी अपने किसी से आंकड़े इकट्ठे किए हैं उन आंकड़ों का एक वर्गीकरण कर लीजिए ताकि वो आसानी से हमें पता रहे। जिस प्रकार कैसे है कि कबाड़ वाला होता है वो अपने कबाड़ को अलग अलग कैटेगरी में अलग अलग जगह इकट्ठा करता है। तो कई प्रकार का कबाड़ होता है, उनको अलग अलग कर देता है। उसी प्रकार पुस्तकालय में भी जैसे एक क्लास से संबंधित पुस्तकें एक कोने में अपनी अलग अलग स्थानों पर वर्गीकृत कर लेते हैं, उसी प्रकार आंकड़ों को भी वर्गीकृत करना जरूरी होता है। अब आगे देखिए अपरिष्कृत आंकड़े, यानी जांचकर्ता जो आंकड़े एकत्रित करता है वे अव्यवस्थित होते हैं, व्यवस्थित नहीं होते हैं, क्योंकि वे अवर्गीकृत अथवा अपरिष्कृत होते हैं। इसका विश्लेषण करना कठिन होता है, विश्लेषण नहीं किया जा सकता है, इसलिए सबसे पहले उसको का वर्गीकरण करना आवश्यक है। यानी अपरिष्कृत आंकड़े या अवर्गीकृत आंकड़े दोनों एक ही हैं। <clears throat> तो अब देखते हैं अपने आंकड़ों का वर्गीकरण किन तरीकों से कर सकते हैं। तो आंकड़ों का वर्गीकरण हम चार तरीकों से कर सकते हैं। पहला कालानुक्रमिक वर्गीकरण, दूसरा स्थानिक वर्गीकरण, तीसरा गुणात्मक वर्गीकरण और चौथा होता है मात्रात्मक वर्गीकरण। इस आधार पर हम आंकड़े जो भी इकट्ठे किए कोई इस आधार पर हम इसका वर्गीकरण कर सकते हैं।
तो पहला कालानुक्रमिक वर्गीकरण, नाम से ही स्पष्ट है काल, और काल का मतलब होता है समय। समय के अनुसार इसका वर्गीकरण करना, समय के अनुसार उसे समूहित कर देना। जैसे एक वर्ष वाले निश्चित वर्ष में कौन कौन से थे उसको अलग कर लीजिए, तिमाही में कौन कौन से आंकड़े इकट्ठे किए थे, एक महीने में कितने आंकड़े इकट्ठे हुए थे या सप्ताह में कितने आंकड़े इकट्ठे हुए थे, इनको अपने आरोही या अवरोही क्रम में व्यवस्थित कर सकते हैं, यानी उनका अलग अलग वर्गीकरण कर सकते हैं। कालानुक्रमिक वर्गीकरण यानी समय के अनुसार इसका वर्गीकरण कर सकते हैं। इसके बाद में देखिए आगे वाला स्थानिक वर्गीकरण। स्थानिक वर्गीकरण का मतलब स्थान के अनुसार वर्गीकरण कीजिए, कर सकते हैं, यानी इस स्थान से, यानी एक निश्चित स्थान से कहाँ कितने आंकड़े प्राप्त किए थे उनको अपने एक स्थान पे अलग व्यवस्थित कर सकते हैं। जैसे देश के आंकड़े राज्य का अलग कर ले, शहर का अलग कर ले और जिलों का अलग करें और कस्बों का अलग करें। जो भी आंकड़े प्राप्त किए उनको आंकड़े अलग अलग वर्गों में वर्गीकृत कर ले, यानी स्थानिक वर्गीकरण, यानी स्थान के अनुसार इसका वर्गीकरण कर ले। गुणात्मक वर्गीकरण में मतलब गुणों के आधार पर वर्गीकरण किया जाता है, और गुणों में जैसे लिंग, स्त्री और पुरुष कितने हैं, धर्म, हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई कौन कौन से हैं, कितनी कितनी जनसंख्या आती है, मतलब गुणात्मक वर्गीकरण होता है ये। इसके बाद में वैवाहिक स्थिति, विवाहित पुरुष कितने हैं, अविवाहित कितने हैं, विवाहित महिला कितनी है, अविवाहित महिला कितनी है, ये इन सब का वर्गीकरण है, वो गुणात्मक वर्गीकरण के अंतर्गत है आता है। उसके बाद में देखिए मात्रात्मक वर्गीकरण, मात्रा के आधार पर वर्गीकरण कर सकते हैं कि किसकी मात्रा कम है, किसकी मात्रा अधिक है। इस प्रकार हम उनका वर्गीकरण मात्रा के आधार पर भी कर सकते हैं। तो ये तो था आंकड़ों का वर्गीकरण करने का तरीका। उस वीडियो को एक बार और देख लीजिए। तो सबसे पहले ये था आंकड़ों का वर्गीकरण। जो भी अपने आंकड़े संग्रहित किए हैं उसको इकट्ठा करें तो वो अवर्गीकृत होते हैं, और अवर्गीकृत करने में उसका विश्लेषण करने में परेशानी आती है, इसलिए इनका विश्लेषण तो वर्गीकृत करना आवश्यक होता है। उदाहरण जैसे बताया था कि कबाड़ वाला अपना अपना अलग करता है, पुस्तकालय में भी पुस्तकें अलग अलग रूप में वर्गीकृत करके रखी जाती है। इसी प्रकार अपरिष्कृत आंकड़े, जो अवर्गीकृत होता है उसी को ही अपरिष्कृत कहते हैं। इसके बाद हमने देखा था आंकड़ों का वर्गीकरण करने का तरीका। तो ये चार तरीके थे।
कालानुक्रमिक वर्गीकरण, स्थानिक वर्गीकरण था, गुणात्मक वर्गीकरण था और मात्रात्मक वर्गीकरण। कालानुक्रमिक का मतलब काल के अनुसार वर्गीकरण हो गया, यानी समय के अनुसार। स्थानिक का मतलब स्थान के अनुसार वर्गीकरण हो गया और गुणात्मक वर्गीकरण में गुणों के आधार पर वर्गीकरण हो गया, जैसे लिंग हो गया, धर्म हो गया, वैवाहिक स्थिति, ये सब गुण के अंतर्गत आते हैं। और मात्रात्मक वर्गीकरण में मात्रा के आधार पर इसका वर्गीकरण हो गया। तो दोस्तों ये था एक टॉपिक तीसरा, आंकड़ों का वर्गीकरण। और इससे पहले आंकड़ों का संकलन वाला टॉपिक डाला था और उससे पहले सांख्यिकी के संबंधित वीडियो डाले गए थे, तो आप उन वीडियो को भी ज़रूर देखिएगा। और मैं हर रोज़ एक एक नया वीडियो डालता रहूँगा, तो इन वीडियो को आप ज़रूर देखिएगा। तो ये वीडियो आपको कैसे लगा इसके बारे में राय ज़रूर दीजिए। तो धन्यवाद दोस्तों, एक नई वीडियो के साथ फिर मिलेंगे। जय हिंद।